हेलो एवरीवन बच्चों, आज मैं आप लोगों को एक नई कहानी पढ़ाऊँगी। तो बच्चों, आप लोग Hindi Survi for class four निकालो और page number two nine twenty nine निकालो। आज मैं जो नई कहानी पढ़ाऊँगी, उस कहानी का नाम है धोखा। ठीक है? चलो बच्चों, हम आज अपना हिंदी क्लास शुरू करते हैं। इस कहानी को पढ़ने के पहले पहले हम इस पाठ के बारे में जानेंगे कि इस पाठ में, इस कहानी में क्या बोला गया है। आओ बच्चों, देखते हैं। प्रस्तुत पाठ में एक ऐसे बच्चों की कहानी दी गई है जो मूड बनाकर पढ़ना चाहते हैं। मूड बनाने के लिए वो क्या क्या करता है और इसका क्या परिणाम निकलता है, कहानी पढ़कर जानिए और समझिए। ठीक है बच्चों, हम लोग का जब एग्ज़ाम आता है, परीक्षा आती है तो हम लोग सोचते हैं कि हम लोग मूड बनाते हैं, हम लोग एक नई तालिका बनाते हैं, एक नई रूटीन बनाते हैं कि हम लोग कैसे पढ़ाई करेंगे, ठीक है, और किस तरीके से क्या करेंगे। एक हम लोग एक सिलेबस, एक रूटीन बनाते हैं, उस हिसाब से ये जो बच्चे क्या कर रहे हैं और कैसे कर रहे हैं, यहाँ पर उसके बारे में बताया गया है। आओ बच्चों, पढ़ते हैं, सुनते हैं और इसके बारे में जानते हैं। मयंक पूरे जोर से बल्ला घुमाता है और ये मारा चौका। मैदान तालियों की गड़गड़ाहट से गूंज रहा है। मयंक का शतक पूरा होने में अब से दो रन बाकी है और तभी टिर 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 मयंक आंखें खोलकर उछलकर बिस्तर पर बैठ जाता है। घड़ी चार बजे का अलार्म बजा रही थी। वो रात को अलार्म लगाकर सोया था। इस वक्त उठकर पढ़ना, ऐसे मीठे मीठे सपनों को अलविदा कहकर किताब किताबों में सिर खपा खपाना क्या मुसीबत है। उसकी पलकें भारी होती जा रही है। बच्चों, यहाँ पर जो एक बच्चा जो है उसका नाम क्या है? मयंक। वो मयंक बच्चा जो है वो सपना देख रहा था कि वो क्या कर रहा है, क्रिकेट मतलब क्रिकेट खेल रहा है। हम्म तो मतलब मात्र दो रन बाकी ही था उसको जीतने का। वैसे ही अलार्म बजा। वो अलार्म हर रात को अलार्म लगा कर सोता है। कितना बजे का? चार बजे का, और सुबह उठ के पढ़ने का। लेकिन जैसे ही सुबह उठ के वो पढ़ पढ़ता है तब वो सोचता है इफ क्या मुसीबत है किताबें पढ़ने का। और जैसे ही पढ़ने बैठता है उसकी आँखों की जो पलकी है, पलकें जो है भारी हो जाती है। उसके बाद देखो क्या बोला गया है। वो अलार्म के कांटे को साढ़े चार पर घुमाता है। आधा घंटा सो ले, शतक पूरा करने कर ले, फिर उठेगा। साढ़े चार बजे का अलार्म बजता रहा, मयंक सोता रहा। क्या हुआ बच्चों, वो क्या किया, चार बजे के अलार्म उठा, उसके बाद फिर साढ़े चार बजे का अलार्म लगा कर सो गया। सोचा कि मैं और आधा घंटा सो जाता हूँ। बस साढ़े चार बजे फिर अलार्म बजा, लेकिन मयंक जो है सोता रह गया।
पिछले तीन दिनों से मयंक के साथ यही हो रहा है। परीक्षा सिर पर आ गई है। वैसे परीक्षा हर साल होती है, मगर इस बार यदि मयंक प्रथम आ गया तो पापा उसे स्कूटी लेकर देंगे। आठ बजे मयंक की नींद टूटी। उठते ही उसे भूख का एहसास हुआ। हाथ मुंह धोते वक्त मयंक ने सोचा कि वो नाश्ता करते ही पढ़ने बैठ जाएगा और बारह बजे से पहले नहीं उठेगा। यह तय कर कर उसने डट कर नाश्ता किया, फिर कंप्यूटर पर गेम खेलने बैठ गया ताकि पढ़ाई से पहले अपने खेलने का कोटा पूरा कर सके और फिर निश्चित होकर पढ़ाई कर सके। साढ़े दस बजे गेम का हीरो बनने के बाद मयंक ने अंगड़ाई ली और मम्मी को चाय बनाने को को कह कह आया ताकि चाय पीकर सुस्ती उतार कर पढ़ाई कर सके। क्या हुआ बच्चों? उसने साढ़े चार का पहले चार बजे का अलार्म लगाया, फिर साढ़े चार बजे का अलार्म लगाया। उसके बाद उसकी नींद नहीं टूटी। वो कितना बजे उठा सोकर? आठ बजे। आठ बजे जैसे ही सोकर उठा, मयंक को भूख लग गई। उसने डट कर नाश्ता किया। नाश्ता करने के बाद सोचा कि वो नाश्ता कर कर पढ़ने बैठेगा और साढ़े बारह बजे तक पढ़ेगा। उसके बाद नाश्ता करने के बाद वो क्या किया, कंप्यूटर में गेम खेलने लगा। गेम खेलने के बाद उसने अपने मम्मी को बोला, मुझे चाय पिलाने दो, मैं चाय पीकर पढ़ने बैठूंगा। उस वक्त टाइम हो रहा था साढ़े दस बजे का। वो अपनी मेज कुर्सी कुर्सी पर जम गया। उसने आस्तीना आस्तीनों चढ़ाई और पहलवान की तरह ललकारते हुए गणित की किताब उठा ली। बहुत सयाने हो, उसके कानों में आवाज़ आई, समझते हो बाकी सब बेवकूफ़ है। बाहर मम्मी और सब्जी वाले में बात चल रही थी कि मयंक सुनता रहा। जब दीवार घड़ी ने टन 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 कर ग्यारह बजे तो मयंक चौंका। एक कप चाय बना लाओ सोमू। उसकी छोटी बहन सोमू वही एक कुर्सी पर बैठी किताब पढ़ रही थी। सिर उठाकर बोली, जी हाँ, आप आराम फरमाइए, मैं अभी बनाकर लाती हूँ चाय। उसके स्वर में चिंगारियाँ थी। क्या हुआ बच्चों? उसने चाय पीकर मतलब मेज और कुर्सी कुर्सी लगाई पढ़ने के लिए, चेयर टेबल लगाई, हाँ, अपनी गणित की किताबें खुली, खुलकर पढ़ाई शुरू की। उसी वक्त मम्मी और उसकी मम्मी, मयंक की मम्मी और सब्जी वाली बात कर रहे थे कि मयंक सुनता ही रहा। ठीक है, देखो ये मयंक है, ये मयंक की बहन है, ठीक है। और मयंक की बहन बहन जो है एक दूसरी कुर्सी पर पढ़ रही थी। तो वैसे ही मयंक जो है अंगड़ाई लेकर मयंक अपनी बहन को कह रहा है कि बहन जाओ, ग्यारह बज गया था, जाओ एक कप और चाय लेकर आओ। तो उसकी बहन गुस्सा में बोली, हाँ भैया आप फरमाइश करते रहो, मैं चाय लेकर आती हूँ। उसके बाद सुनो क्या हुआ। दोबारा कुछ कहना बेकार था। थोड़ी चुस्ती लाने के लिए उसने बैडमिंटन का बल्ला और चिड़िया संभाली और दीवार पर साट मार मार कर खेलने लगा। बारह बजे मम्मी ने खाने के लिए बुला लिया। इतना अच्छा खाना बनाया, इतना अच्छा खाना बनाया था कि मम्मी ने कि वो खाता ही चला गया।
कि वो खाता ही चला गया। उसका पेट भर गया, मगर मन ही मन नहीं भरा। और जब मन भरा तब तक पेट ज़रूरत से ज़्यादा भर गया था। दोपहर का समय और ठसाठस भरा पेट। झपकी आई और नींद में बदल गई। जब साढ़े तीन बजे मयंक उठा तो सिर भारी हो रहा था। हाथ मुँह धोने के लिए जाते समय उसकी नज़र कैलेंडर पर पड़ी तो उसका दिल दिल धक से रह गया। क्या हुआ बच्चों कि कि वो चाय अपनी बहन से चाय मंगाया। थोड़ी चाय पीने के बाद हम्म, चुस्ती लाने के बाद उसने बैडमिंटन का बल्ला और चिड़िया संभाली और दीवार पर क्या कर साट मार मार कर वो खेलने लगा। बारह बज गया। बारह बजे मम्मी ने उसे खाने के लिए बुलाया। खाते समय मयंक को बहुत भूख लगी थी, वो पेट भर कर खा लिया। जैसे ही पेट भर कर खाने के बाद उसको नींद आने लगी, वो सो गया। सोते वक्त उसका साढ़े तीन बजे सोकर उठा, हाथ मुँह धोया, धोकर उसने कैलेंडर की ओर देखा, देखकर कैलेंडर की ओर देखकर उसका दिल जो है धक से रह गया। परीक्षा में सिर्फ़ दो हफ़्ते बचे हैं और उसे करीब सारे विषय पढ़ने हैं। कल रात को जब सोया था तो मन में यह उम्मीद लेकर कि कल सभी विषयों का एक एक अध्याय पूरा कर लेगा, उसका दिल डूबने लगा। पक्का इरादा रखने के बावजूद वो पढ़ क्यों नहीं पाता? उसका बस चलता तो वो दिन की शुरुआत दोबारा करवा लेता। मयंक ने सोचा क्यों ना वो तुषार से मिल आए, शायद तुषार दो चार काम की बातें ही मालूम हो जाए। तुषार अपने कमरे में पढ़ रहा था। पास रखी कुर्सी पर बैठे हुए मयंक ने पूछा, क्या पढ़ रहे हो यार? तुषार ने मुस्कुराकर किताब का मुखपृष्ठ मयंक के सामने पर रखा। हरी हैरी पॉटर। मयंक ने आश्चर्य से किताब का शीर्षक पढ़ा। तो उपन्यास पढ़ने में लगे हो? परीक्षा की तैयारी के लिए मूड बना रहे हो? मयंक गंभीर से गंभीर हो गया। मूड बनाना भी सचमुच बड़ा टेढ़ा काम है, सचमुच तुषार ने कहा। जब मयंक पर लौटा तो उसका मन हल्का हो चुका था। आखिर उसके खास दोस्त तुषार को भी पढ़ने के लिए अपना मूड बनाना पड़ता है। यहाँ क्या बोला गया कि जैसे ही उसने कैलेंडर को देखा मयंक ने, तो देखा कि एग्ज़ाम का परीक्षा का सिर्फ़ दो हफ़्ते बचे हैं और सारा विषय बाकी है याद करने का। उसने मयंक ने जब कल रात को सोया था तो मन में ये उम्मीद लेकर सोया था कि सुबह उठकर वो कल हर चैप्टर का एक नया नया चैप्टर हर चैप्टर से वो याद करेगा, पर यह इरादा हुआ नहीं। उसने सोचा पढ़ने के लिए क्या मूड बनाऊँ, मूड ही नहीं बनता है। यह सोचकर मयंक ने तुषार से मिला। तुषार से मिलने के बाद उसने सोचा कि तुषार से मिलकर दो चार काम की बातें मालूम करेगा। तुषार अपने कमरे में बैठकर पढ़ रहा था। पास रखी कुर्सी पर मयंक ने पूछा, पास रखी कुर्सी पर बैठते हुए मयंक ने पूछा, क्या पढ़ रहे हो तुषार? तुषार ने एक पहला पेज दिखाया और बोला, ये पढ़ रहा हूँ। देखा हैरी पॉटर का वो कहानी पढ़ रहा है। तो मयंक ने तुषार से पूछा, हैरी पॉटर पढ़ रहे हो, एग्ज़ाम की परीक्षा की तैयारी नहीं कर रहे हो, मूड कैसे बनाते हो, मुझे ये बताओ।
जब मयंक घर लौटा तो उसका मन हल्का हो चुका था। आखिर उसके खास दोस्त तुषार को भी पढ़ने के लिए अपना मूड बनाना पड़ता है। उसने सोचा कि हल्के मन से वो सुबह उठकर अच्छी तरह पढ़ सकेगा, इसलिए तीन बजे उठने का अलार्म लगाकर वो आठ बजे ही सो गया। मगर दिन में सोने के कारण उसे देर तक नींद नहीं आई। वह यूँ ही करवटें बदलता रहा। रोज की तरह वो आज भी आठ बजे ही उठा। नाश्ता करने के बाद पढ़ाई शुरू करने से पहले मयंक ने टाइम टेबल बनाया ताकि किस विषय को कितना समय देना चाहिए, तब तय किया जा सके। हिसाब किताब लगाते लगाते दस बज गए। कुछ देर अंग्रेजी अंग्रेजी की किताब लेकर बैठा, फिर नींद के झोंके आने लगे। अपने आप पर झल्लाते हुए वो बिस्तर पर चढ़ गया। तीसरे पहर उसने पिताजी ने उठाया, क्या बात है मयंक, आजकल क्या सपने में पढ़ते हो? नहीं नहीं डैडी, मयंक ने घबरा कर कहा, मैं तो जरा फ्रेश होने के लिए सो गया था। तो सोने से पहले तुम बासी होते हो क्या? यह कहकर पापा वहाँ से चले गए। मयंक का भी का मयंक का जी चाहता था कि अपना सिर पीट ले, अगर इसी गति से पढ़ता रहा तो फायदे से फेल भी नहीं हो पाएगा। क्या बोला गया बच्चों यहाँ पर? तुषार से मिलकर मयंक अपने घर लौटता है और उसका मन हल्का हो जाता है, ठीक है। तो वो आकर आ, सोचता है और फिर वो क्या करता है, तीन बजे का अलार्म लगाकर सोता है और ये सोने के चक्कर में वो रात को आठ बजे ही सो जाता है। मगर दिन को सोया बहुत था, इसलिए उसको रात को नींद नहीं आ रही थी। अगले दिन सुबह वो फिर आठ बजे उठा और टाइम और एक टाइम टेबल बनाया कि कौन सा विषय हम कब पढ़ेंगे, ठीक है। ऐसा विषय बनाते बनाते दस बज गए और कुछ देर अंग्रेजी की किताब लेकर बैठा ही था कि उसकी नींद आने लगी, ठीक है। फिर वो बिस्तर पर पड़ गया, जिससे पहर ऐसा हुआ। उसके बाद देखो क्या हुआ, शाम होते ही उसके कदम तुषार के घर की तरफ उठ गए। उससे मिलकर उसका दिल हल्का जो हो जाता है। तुषार घर पर नहीं था। उसकी मम्मी ने बताया कि वो पार्क में खेलने गया है। मयंक तुषार की मेज पर रखी पुस्तक को उल्टे पुलटने लगा। मयंक ने पहली पुस्तक और लेखक का नाम पढ़ा, हैरी पॉटर। फिर कवर पलट कर पहले पन्ने पर नज़र डाली, अंग्रेजी ये क्या? मयंक ने पन्ने पलटे, ये तो अंग्रेजी की पुस्तक थी। उसके चेहरे का रंग उतर गया। अंग्रेजी की पुस्तक एक तरफ पटक कर उसने दूसरी पुस्तकें उठाई। उसके पृष्ठा मुख्य पृष्ठ के नीचे सामाजिक अध्ययन की पुस्तक थी। मयंक ने मेज पर पड़ी सारी किताबें देख डाली।
उपन्यास कहानी के रंग बिरंगे मुख पृष्ठों के नीचे पाठ्य पुस्तकें उसका मौखला खड़ा उड़ा रही थी। मयंक सिर पकड़कर वहीं बैठ गया। इतने में तुषार पार्क से लौट आया। मयंक ने उसे जलती हुई आँखों से घूरा और बिफ रफड़ चीखा, धोखा देते हो अपने दोस्त को, गुमराह करते हो, यही है तुम्हारी इंसानियत। तुषार चुपचाप सुनता रहा। जब मयंक चुप हो गया तो तुषार ने कहा, धोखा तुम दे रहे हो, अपने आप को धोखा। तुम अगर पढ़ना चाहते हो तुम्हें कौन रोकता है? अपना रास्ता तुम खुद नहीं पहचानोगे तो और कौन पहचानेगा? आंख मिचका कर दूसरे के पीछे चल, चलोगे तो गड्ढों में ही ना गिरोगे। मयंक के दिमाग पर तुषार की बातें हथौड़ों की तरह पड़ रही थी, मगर उसको लग रहा था कि उस हथौड़ों ने उसके दिमाग के टेढ़े मेढ़े पुर्जों को सही आकर ही आ, आकर ही दिया है, बेडोलो नहीं किया है। उसकी समझ में आ गया कि उसे मूड की नहीं, मूड को उसका गुलाम होना चाहिए। क्या बोला गया है बच्चों की वो शाम होते ही मयंक जो है अपने दोस्त के घर गया, तुषार के घर गया। तुषार के घर जब गया, तुषार की मम्मी ने बोली कि तुषार बाहर खेलने गया है। मयंक ने उसके मेज पर पड़ी पुस्तक देखी। उसके पुस्तक में पहले पेज में था हैरी पॉटर। हैरी पॉटर को कवर को पलट कर देखा तो पहले पन्ने पर था, पहले पट पर था, नज़र डाली तो अंग्रेजी था। ये क्या मयंक ने मयंक ने पन्ने पन्ने पलटा, ये तो अंग्रेजी की पुस्तक थी। उसके चेहरे का रंग जो है उतर गया। अंग्रेजी की पुस्तक को एक और पलट कर देखा, दूसरी पुस्तक उठाई, उसके मुख्य पृष्ठ को देखा कि नीचे सामाजिक अध्याय की पुस्तक ही। मयंक को सारी मयंक के मयंक ने उस मेज पर अर्थात उस टेबल पर सारी पुस्तक, सारी किताबें देख डाली, उपन्यास, कहानी, हर पुस्तकें। उसके बाद वहाँ पर उसका दोस्त तुषार आया। तुषार को उसने मयंक ने बहुत चिल्लाया, कहा कि तुम धोखेबाज हो, तुम मुझे धोखा देते हो, तुम्हारी कोई इंसानियत नहीं है, तुम मुझे झूठ बोलते हो। तुषार चुपचाप सुनता रहा और मयंक को बोला, तुषार ने कहा, धोखा तुम दे रहे हो, अपने आप को दे रहे हो, मैं नहीं दे रहा हूँ। तो ये मयंक जो है तुषार को आंखें बना बना कर बहुत चिल्ला रहा है। आखिर में मयंक को यह एहसास हो गया कि पढ़ने के लिए मूड, पढ़ने के लिए मूड नहीं होना चाहिए, अर्थात मूड को उसका गुलाम होना चाहिए। ठीक है बच्चों, इस कहानी से क्या शिक्षा मिलता है बच्चों? इस कहानी से ये शिक्षा मिलता है कि हमें अपना काम खुद करना चाहिए, दूसरे के ऊपर नहीं, हमें पढ़ाई करने के लिए खुद समय निकालना चाहिए। दोस्त के ऊपर भरोसा नहीं करना चाहिए। दोस्त हमेशा झूठ बोलते हैं। परीक्षा का इम्तिहान के लिए खुद मेहनत करना चाहिए, खुद पढ़ना चाहिए, दूसरे के भरोसे नहीं रहना चाहिए। ओके बच्चों, आज मैं आप लोगों को यहाँ तक ही पढ़ाई हूँ। नेक्स्ट वीडियो में मैं क्वेश्चन आंसर कराऊंगी और नई चैप्टर पढ़ाऊंगी। अभी के लिए बच्चों bye bye, take care, thank you.